15 में क्या कह रहा है नीचे प्रतेक प्रस्ण में एक प्रस्ण और तीस के बाद तीन कथन की जानकारी दी गई है प्रस्णों के प्रस्णों का अध्यान करके ग्याद कीजिए कि कौन से कथन दिये गए जानकारी का प्रस्ण के उत्तर देने के लिए आवश्यक है या नहीं है तो कोईशन नमबर 111 उसमें क्या कह रहा है कच्छा में अध्यापक की आयू क्या होगी अध्यापक की आयू अध्यापक की आयू बताना है क्या होगी उसके लिए हमें कथन क्या दिये हुए है कच्छा में 11 विद्यार्थी है विद्यार्थी स्टूडेंट कितने हैं हमारे प देखते हैं क्या दे रहा है तुटा क्टने विद्यार्थियों और अच्छा अध्यापक की और साथ आयू चोदा वर से यानी स्टूरेंट एंड और एंड क्या है अध्यापक यानी तीचर यानी इनका उसद लिए आया वसा देरिस्टना दिया हुए है 14 years लास्ट वन इस तीसरा कतन दिया हुआ है विद्यार्थियों और अध्यापक की ओसत आयू विद्यार्थियों की ओसत आयू से तीन वर्स अधिक है यानि कि student plus teacher की ओसत आयू विद्यार्थियों की ओसत आयू से यानि कि students की ओसत आयू से तीन वर्स अदिक है ये तीनो डेटा दिये ये तीनो डेटा से हम solve out करते हैं तो क्या होगा 11 student दिये हुए है और एक teacher दिया हुआ है तो 11 plus 1 ठीक है तोटल बारह स्टूडेंट हो गए और दूसरे स्टेटमेंट से हम कह सकते हैं दोनों की। कितनी है 14 वर्स है औसात आय। तो मल्टिप्लाइ कर देंगे तो दोनों की टोटल लाय कितनी आ जाएगी 168 अब जो है स्टूडेंट्स की आयू दी वही है इस्टूडेंस हमारे कितने दिये हुए हैं रिवेज देंस की संख्या 11 दी हुई है और इस्टूडेंस का जो हैत निकालने तो आ सकता है वेल्ड टूटल एस्टूडेंस की भास आयू का योग अगर आ जाये तो उसको 187 घटा देंगे तो टीचर्स की निकाल datasets तीसरा स्टेट्मेंट नेखते दिसरा स्टेट्मेंट क्या कहे रहा था विद्यार्ति और अध्यापक की ओस उस्थायू से इसमें तीन वर्स्थे अध्यड है याने कि इनकी यो है तीन हुंथ है और यह हमें हूँ ऑफटीन years यानि इस से क्या निकाल लेंगे फोटीन माइनस 3 is equal to S, यानि कि इनकी आउसाताई 11 आगई, इनकी आउसाताई 11 आगई तो ये क्या था 11 स्टुडेंट से 11 स्टुडेंट की आउसाताई 11 हो गई, इनका multiply करेंगे 121 आ जाएगा अब जो है ये ये स्टुडेंट और द्यापक दोनों की मिला करके है ये केवल स्टुडेंट की है इसको घटा देंगे तो कितना आ जाएगा 47 years 47 years यानि कि तीनों जो है, तीनों स्टेटमेंट हमारे यूज हो गए, इस question को solve करने में, तो इसमें देखते है option क्या है, option पहला है, वन और तीन स्टेटमेंट यूज होंगे, पहला और दूसरा यूज होगा या तो तीसरा यूज होगा या दूसरा और पहला यूज होगा और दी सभी यूज होएंगे, यानि कि हमने देखा है, सभी यूज हो रहे, यानि दी इस दा right answer